असलाम अलेकुम दोस्तों क्या हल जालें आपकी उमीद करती हूं कि आप सब्सक्रिक ठाक होंगे और आज के इस वीडियो में आपको कल्स बनाने की डिफ्रेंट टेकनिक्स जो हैं वह बताएंगे और डिफ्रेंट टाइपस के टूल्स जो हैं जिसमें small size, large size, corn, iron, cream पर हैं और statuner curls है और जो curl थोते हैं उन्हें इंडिफ्रेंट साइजेज हैं उन सबकी टेकनिक्स जो है वो share करेंगे sizes दिखाएंगे वीडियो को last तक जो है वो देखते रहेगा और देखेगा कि सही perfect way क्या है जिससे आप एक अच्छा long lasting curl जो है वो बना सकते हैं ठीक है अच्छा यहां पर मैं आपको जो है वो curls जो है curler जो है वो दिखाऊंगी और इनके sizes भी आप लोगों को बताऊंगी ठीक है तकरीपन 5-6 color curler है मेरे पास इसमें सबसे पहले जो मैं यूज करी हूँ नाइन नंबर का जो है वो curler है ठीक है तो नाइन नंबर का जो curler होता है उसको यूज किया जाते है जब आप कोई bread वगएरा बन वगएरा बनाते हो ब्रैडल को या कोई massive बन वगएरा आप बनाते हो और फ्रंट के उपर बिल्कुल छोटे-छोटे से जो आप कल्स देख रहे होते हो वो इस curler को यूज करते हुए जो है वो बनाए जाते हैं आप की सबसे बड़ी बात यहैं कि यह इसके अंदर जो है यह नि कि रोलर लगाया गया है ठीक है जनिके आप बहुत असानी से इसको hold कर सकते हो बैक से इसको जो है वह वो घुमा के तो असानी से एक खुपसूरत करल से यूज से अचीव कर सकते हो ठीक है तो यहां हम 9 number का करलर पर करना चाहते हैं ठीक है तो इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत होने वाली है आपको बारीक बारीक सेक्शन लेने पढ़ेंगे और उसको जो है वह आपको बहुत ही मेहनत के साथ जो है तकरीबन डेड़ दो घंटे लगा के तो यह कल्स करने पढ़ेंगे जितनी लेंद्ध इ करनाये हुए भी देखा होगा ठीक है तो यह देखिए खूपसरा से कल्स हैं इनको बाद में अगर आप खोल देते हैं ठीक है कॉम की ब्रश की मदद से या फिंगर की मदद से तो यह इनका लुक जो हो जाता है और यह बिल्कुल ऐसे लग रहा होता है जैसे पर्मिंग जो चेक करते हैं आज का वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है और बहुत सारी कंफ्यूजन आपकी सोल्फ होंगी और बहुत सारे करलर के बारे में जो है वह आप जो आपको पता चलेगा कि किस किस तरह से उनको जो है वह यूज किया जाता है यह देखें घने बा लेने के से में हमने चोटे कल्स में तो यह ብ हमें इस तरह का जो है वह लूक मिला है अभी हमारे पास जो सहकीं करलर है यह अटोमेटिक करलर हैं अच्छा सारे के सारे और अच्छे। wa schak 겁니다 जो है जिसके पीछे आपको जो है वह स्पैशल कंट्रोल कंट्रोलर जो है वह मिल जाता है द करल्स जो है वह आप बना सकते हैं अभी करलर फूंडर करीय शोडर करके आप अधर भ यूज़ कर चीन ल Lock नहें यह जोड़ेसे नीची होते है तो फकर करनेस करने मैंते साइट से इसको बाल सक्बार रखना है ठीक है? और बाद में उपर लगे हुवे होल्डर को वह आप ने आराम आराम से दुबाने है और जो आपका लटा हाथ है उसको भी साथ साथ जो हो घूमाते चले जाने हैं जो आपने छाथ कर्ल आपको बना होँवा मिल जाएगा shoulder length है अगर आपके बालों के तो आप इस number के curler को जो है वो खरीद के अपने पास जो है वो लाजमी रखें क्योंकि ये बहुत ही खुबसुरती से आपके बालों पर जो है वो quick quick जो है वो result देगा वैसे भी आप इनके numbers को जो है वो जहन नशीन कर लें ये सारे का सारे curlers जो है वो हमारे description में दिएगे इसका ये है कि आपकी पीछे से wire भी बहुत असानी से जो है वो घूमती है और आपका curler भी बहुत असानी से hold की होता है और बहुत असानी से आप एक अच्छा करल बना सकते हैं ठीक है अच्छा इसका look आप देखें कि आप थोड़ा सा push करते हैं और ये करल आपका जो है व आपको बहुत बहुत fluffy वाला लुक भी इसमें जो है वो मिल जाता है देखें दो टाइप के करल हमने एक ही करलर से वह चीव कर लिए अभी एक और करलर आपको जो है फिर से गेन बताएंगे कि ऐसे आपने इसको रखना है ठीक है और आपने बैक से इसको बस सिरफ गुमाना है घुमाना है और चंद सेकेंड आपने बस वेट करना है जब एक दफ़ा यह गरम हो जाते हैं क्योंकि इनका temperature जो होता है वो 230 तक जो है वह जाते है और बहुत ही असानी से जब एक दफ़ा गरम हो जाते है तो क्विक क्विक आपका जो है वह रिजल्ट आना शुरू हो ज अच्छा यह वाला भी आटोमेटिक है यहां पर इसे राड लगा जिसे को आप घुमा के अपना काम कर सकते हो ठीक है और इसका नंबर 19 है जो हम इस वकत यूज कर रहे हैं और यह मीडियम लेंद्ध हेर के लिए बहुत ही प्रफेक्ट रहता है ठीक है इसमें भी हम चल्मा के इसे और के के इसे को नहीं कर दो हो चूज कर दो रहे हैं यह इसे कर दो कर दो कर दो जी तो यहां पर हमारे कल्स जो है वह बन चुके हैं और अभी हम आपको इक डिफ्रेंट टाइप का करलर दिखाते हैं इसका नाम है कोन आईरन ठीक है और यह ऊपर से थोड़ा थोड़ा चोड़े इसका होता है नीचे से थोड़ा बारीक होता है कौन की तरह इसकी जो है वह और इसमें भी temperature setting होती है जो कि आई थिंग 230 तक जो है वह जाती है ठीक है और इसको आप असानी से जो है वह temperature इसका सेट करने के बाद जो है जब एक दफ़ा इसका यह थोड़ा गरम हो जाता है तो फिर बड़ी क्विक जो है आपको इसका result मिलता है और यह कर लोता है जब ह पूरे हैर्स पे इनको करते हो तो इसका लुक इतना ज़्यादा खूबशवरत आता है कि यह आप इसका महीं कर दोंट के निचे ला पकड़ लेना है और आप इसका लुक देखिए उपर से चोड़ा है और नीचे से जैसे कौन का एक शेप होता है सेम उसी शेप में ही आपको जो है यह करल मिलता है ठीक है और बाकिया ही में आप इसको पूरे हैस के भी किसी दिन में आपको करके दिखाऊंगी कि इसका लुक बहुत थी जादर डिफरेंट और यू पर नमबर का यह करलर है लाट साइस का और यह भी आटोमेटिक करलर है ठीक है जो बहुत ही बहुत ही खुब सुर्थी से आपके बालों को करल करते हैं और आज कल इस तरह के डिफरेंट स्टाइल से ले में हैं जो बहुत लूज कर चाती है लड़कियां या पर अब्लोड वाला लुक जो है वो चाहती है उनके लिए ये प्रफेक्ट कर्लर है ठीक है ये लॉंग लेंथ पर मीडियन लेंथ पर दोनों पर जी जो है वो काम करते हैं आप देखें कितना खुबसूरत इसने जो है वो कर्ल किया और आप पिलीव करें कि इस कर्लर की हैल्प से मैं इतनी ज्यादा जो है वो प्यारी प्यारी स्टाइलिंग करती हूं कि आप बिलीव भी नहीं कर सकते हैं ठीक है जिस तना ब्लोड राए कि मैं आपको बहुत दादा टाइम चाहिए होता है तो इसको यूज़ करके आप चंद ही सेकिंड में बहुत ही अच्छा और यूनीक और डि कितना आटोमेटिक है आपको इतना असान वे है इसको यूज़ करने का अगर किसी को स्टेटनर के साथ कर्ल्स करना नहीं आते हैं तो अब वो इस थर्टी वान नंबर के करलर को लाजमी पर्चेस करके अपने पास रखें क्यूंकि इसके साथ आप बहुत यूनीक और डिफ साथ है ऐसे चते हैं अगर के फिर से अब बताती हूं कि क्यूंकि क्यूंकि कर रहे हैं तो हरता के कल्स जो है अब लोगों के कर्स रहें वो इन्शाला आप लोगों के लिए लेके आएंगे भी बहुत सारे स्टाइल्स है कर्स के कर्स अपका स्टेटनर को आपने किस तरह से लगने आहिस्ता से जो है वो नीचे लेके आने हैं और फिर इसको जो है गोल घुमाते हुए जो है जब आप छोड़ेंगे तो जो है वो स्टाइलिंग दे रहे हुते हैं तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है ऐज कि वीडियो में हमने बहुत सारी आप लोगों के साथ लिए जो है की है आपको Watch कि Satya का बैब बड़े सायज के का ब्लोबán के लिए क्ले क्ली कर सकते हो और इसके लावा पूल हे पे म नमबर का करलर यूज़ कर सकते हो यह बहुत सारी यूनीक यानि के डिफरन्ट जो नौलिज थी वह आप लोगों तक जो है वह पहुचाने की जह हो कोशिश जो है वह की गई है वीडियो को लाइक करना बनता है वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा अपने दोस्त झालोलललल कर दोस्त।